हाई दोस्तों मैं हूँ आपके साथ तनवी सूद आपका स्वागित है बिजब बॉस के अड़े में मेरे साथ है प्रशांत,यास्मिन और तर्शिका वाइल्ड कार्ड वाइल्ड कार्ड वाइल्ड कार्ड वाइल्ड कार्ड इस बार बिग बॉस 13 में वाइल्ड कंडेसंस की कुछ जादा ही एंट्री हो रही है ये तो हर कोई जानता ही है कुछ टाइम पहले 6 कंडेसंस ने एंट्री ली थी वही हाली में एक प्रोमो रिलीज हुआ है जिसमें हमने देखा कि तीन-तीन कंडेस्सिंस आने वाले हैं जो है मधुरी मातुली, अरहान खान और साथी साथ शेफ आली बगा वही चलिए प्रशान से सबसे पहले जान लेते हैं कि कल के एपिसोड में क्या कुछ खास रहा करनाचाते हैं कि किसके साथ दोस्ती का शुबारम कर नचाहते ön तो यह थर्डषा देखने को मिला इसा के साथ सा एक शॉकिंग न ने को मिला इसके सांडे नावा की पत्नी वो की टीम आई, कार्तिक, अनन्य और भूमी आए थे, उन्होंने, सल्मा ने इस दौरा उनके साथ काफी सारे टास्क करे, इसके लावा जब वो लोग ये टीम जब घर में गई कार्तिक वगएरा, सबसे पहले तो शेहनास गिल, शेहनास गिल कार्तिक कार्यारियन को द इसके लावा एक और टास्ट हुआ, जो की सीडियो वाला टास्ट था, सीडियो के टाइप पर स्वेमिंग पूल में सल्मान खान ने सीडियी रखी ती, जिसमें की एक के कंटेस्ट जर से शेहनास, शेफाली जरी वाला आसिम, ये लोगों ने सीडिया चली, लेकिन एक काफी इंट्रस्टिंग रहा, एक और चीज जो सबसे इंट्रस्टिंग रही वो थी टांग खिचाई, पारस की और माहिरा की, सल्मान खान पूरे एपिसोड में उन दोनों की टांग खिचाई करती है, जो कि पारस बोलते थे बहुत बोलते थे, मैं बहुत कॉन्फिदेंट प्रोमो आया है, जिसमें हमने देखा कि मधुरे मातुली आती है, जो विशाल की एक्स-कल्फरेंड रह चुकी है, फिर शेफाली बगगा आती है, और साथ ही साथ आते हैं अरान खान, तो अब घर के अंदर खूब सारा हंगामा और घमासान देखने को मिलेगा त्या लगत तो मैं रश्मी को प्रपोस करता हमारी चीजे आगे बढ़ती, तो वो जब आते हैं तो उन्हें मतलब स्टॉप कर दिया जाता है, घर वाले सारे स्टॉप होते हैं, उसके बाद उन्हें जाके और कुछ भी बात करनी होती है, जिसके वज़े से वो बोलें और कुछ करें, रियक्ट करेंगे, तो वो मतलब टास दिया था, बिग बॉस ने, तो उसमें वो आते हैं, अरहान तो उन्हें रिंग दिखाते हैं, जिसके उपर वो रियक्ट भी नहीं करती, क्योंकि उन्हें स्टॉप किया गया होता है, तो मुझे अच्छा लगा, वो देखके कि वो रि जिसके अच्छाई होगी, वो सारी चीज़ उसके फेस पे बोल के जाएंगी, और महां पर सबसे ज्यादा इंट्रस्टिंग तो मतलब विशाल की गर्फ्रेंड थी, और उनका बहुत, मतलब उनकी कॉंट्रोवर्सी बहुत थपड मारा था, और बहुत जादा कॉंट्रोव क्या लगता है अब घर के अंदर और भी जादा ड्रामा देखने को मिलने वाला बिलकुल होगा क्योंकि अब जैसे की रश्मी का देखा गया था स्टार्टिंग में जब अधान घर से निकलेते तो काफी जादा रोही थी, इवन देवुलीना गई तो भी वो रोही इतना ज तो अब अलग ही एक मज़ा होने वाला जो देखते हैं कि लड़ाई चब रहा तो होगा क्योंकि शिफाली इन दोनों का तो चलो ठीक है कॉंट्रोवर्सी है मतुरेन मतुली काफी कुछ कह सती है जिसके बाद विशाल अब उनके जाने के बाद अब क्या बवाल करते हैं क्य का रियाक्शन देते हैं सबको कि उनकी पोल ना खुल जा सबके सामने काफी कुछ हो सकता है यासमिन जिसे हम ओडियोंस को बता दें कि काफी अभी जैसी प्रोमो रिलीज हुआ तो लोगों को ऐसा लग रहा था कि यह लोग सिफ आएंगे और जाएंगे सिफ एक रियाक्श की एंट्री होने वाली है तो इसका मतलब यह हम बोल सकते हैं कि यह वाइल काइंगे और जाएंगे तो क्या कहना कि तन्वी जैसी की तुमने बताए वाइल कार्स डेफिनेटली तीनों वाइल कार्ड्स आरें काफी इंट्रस्टिं मुझे भी लग रहा है क्योंकि शेफाली को साइब में कि घर में लड़के भी बहुत सारे हैं उनका कनेक्शन वो किस्ते बरा के आगे खेलेंगी यह भी मुझे काफी देखना है लेकिन मुझे जो सबसे जादा इंट्रोस्टिंग लग रहा है वो है मधुरीमा तुली और दूसरे विशाला दित्या सिंग क्योंकि बल यह मैंने बहुत अच्छे से फॉलो किया है और मैंने देखा है कि किस हिसाब से इन दोनों की लडाईयां होती थी यानि कि कबीर सिंग की जोड़ी तुम समझ सकती हो कि कबीर सिंग हमने इवन शाहिद और क्यारा को भी देखा उसी तरीके से यह भी कबीर सिंग की जोड तो ने देखा कि शहनाज और सिधार्त के बीच में एक वीडियो बनाया गया था पारस डारेक्टर थे जैसे कि पहले रश्मी और सिधार्त के बारे में वा था लेकिन सलमान खान ने खुद यह बाद कही कि फान्स की फर्माईश की वज़ा से सिधार्त और जो शहनाज है उनक कि उनकी बेटर है यह जो भी मतलब क्योंकि रश्मी और सिधार्त की जो केमिस्ट्री है वो तो ओन स्क्रीन एक्स लेक्स लेकर लोगों को बहुत पसंद आते लेकिन इनकी नहीं जोड़ी है जो लोग देखना चाहते थे क्योंकि यह हमेशा घर में बहुत इनकी क्यूट सी बातचीत होती है और उन्हें खीचना मारना मतलब बहुत अच्छा लेकर लोगों को लेकर लोगों ने सौंग भी इसे लिए इसा खोजा इश्क वाला लव लाइक मतलब इनको है बॉट जादा लव देखने को मिल रहा है मतलब कुछ खटी पीटी सी मतलब बहुत अच्छा वाली जो वीडियो थी वो ऐसे लगी नहीं रहता अगर ऑन स्कीन मतलब अच्छी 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 लेकिन उनके बीच की जो कैमेस्ट्री ती वह ऐसी ही लग रही थी मतलब दूने दूसरे को लिटरली प्यार करते है क्योंकि हां उनके फेस पे जो टश था वो इतना जादा चाता जो मुझे शैनाज और सिदात में इतना नहीं देखने को मिला जितना मुझे रश्मी और सिदात में देखने को मिला बिलकुल और जनता ने भी दोनों की जादा बेटर बताया था जब मायरा और विशाल का भी हुआ था जो उनकी भी स्टोरी देखने को मिली थी हमें वेल गाइस आज के लिए बस इतना ही लेकिन हम जाते जाते थोड़ी सी बात कर लेते अपकमिंग एपिसोड की क्या क्या आज होने वाजा है अपकमिंग में यही है कि शइफाली बगगा, अरहाण खान की एंट्री होने वाली है घर में तो मतलब ओवरॉλ इन तीनों का मतलब है इसो जाके बात करना है घर वालों से और घर वालों को इग नौर करना है जैसे रशमी इगमोर करती है और नजर आएंगी अरहाण खान को तो मतलब इस तरह का काफी जादा भी मतलब एंटर्टेनिंग होने बावर बवाल भी मचेगा तो यह सब होगा अगी जाओंगा इस पे तन्वी कि एक तास्क होना है बेसिकली नजर अंदाज एक टास्क होगा जिस दौरान यह तीनों घर में आएंगे और यह तीनों के तीनों जैसे मधुरी मा विशाल को नजर अंदाज वो उनको करने की कोशिश करेंगे वो काफी बात करेंगी वह आरान भी इसे प्रोमु देखकर यह तो यहीं लग रहा है कि रश्मी शायद जीत सकती है क्या कि रश्मी का अरहान और उपर उनको रिंग देना प्रपोस के लिए जो भी चीज करना वो कही ना कहीं काफी अच्छा लगा कि रश्मी शायद नहीं कर पाती जर्द अंदाज लेकिन ऐसा लग रहा है कि उन्होंने काफी अच्छे से किया और वो शायद इतास जीत भी सकती है तो यही सब आज दे झाल